भारत के इतिहास में आइए शुरू करते हैं अध्याय भक्ति आंदोलन। दक्षिण में आठवीं सदी में महान दार्शनिक शंकराचार्य का जन्म केरल में हुआ था। इनके पिता का नाम शिवगुरु एवं माता का नाम आर्यम्बा था। शंकराचार्य ने बौद्ध धर्म के प्रभाव को समाप्त करने के लिए आठवीं शताब्दी में अद्वैतवादी दर्शन का प्रतिपादन किया। शंकराचार्य के अद्वैतवाद दर्शन के विरोध में वैष्णव आचार्यों द्वारा निम्नलिखित चार मतों की स्थापना की गई, जो इस प्रकार से हैं। विशिष्टाद्वैत मत के संस्थापक थे रामानुजाचार्य। इन्होंने श्री संप्रदाय की स्थापना की। वहीं द्वैतवाद के संस्थापक थे माधवाचार्य, जिन्होंने ब्रह्म संप्रदाय की स्थापना की। शुद्धाद्वैतवाद मत के संस्थापक थे वल्लभाचार्य, जिन्होंने रुद्र संप्रदाय की स्थापना की। वहीं द्वैताद्वैतवाद मत के संस्थापक थे निम्बार्काचार्य, जिन्होंने सनक संप्रदाय की स्थापना की। भक्ति आंदोलन को दक्षिण की वैष्णव अलवार संतों और शैव नयनार संतों ने प्रसारित किया। बंगाल में कृष्ण भक्ति का प्रतिपादन चैतन्य महाप्रभु, विद्यापति ठाकुर और चंडीदास ने किया। भक्ति आंदोलन के प्रमुख संत रामानुजाचार्य। भक्ति आंदोलन के प्राचीनतम प्रचारक वैष्णव आचार्य रामानुज थे। इनका दार्शनिक विवेचन विशिष्टाद्वैत है। विशिष्टाद्वैत का अर्थ है ब्रह्म अर्थात ईश्वर अद्वैत होते हुए भी जीव और जगत की शक्तियों द्वारा विशिष्ट है। आचार्य रामानुज का जन्म मद्रास अर्थात चेन्नई के श्री पेरम्बुदूर में 1017 ईस्वी में हुआ था। इनके पिता का नाम केशव और माँ का नाम कांतिमती था। इनकी मृत्यु ग्यारह ईस्वी में हुई। रामानुज ने सगुण ईश्वर की उपासना पर बल दिया। उनके अनुसार मोक्ष का मार्ग कर्म, ज्ञान और भक्ति में निहित है। वल्लभाचार्य। वल्लभाचार्य सोमायाजी कुल के तैलंग ब्राह्मण श्री लक्ष्मण भट्ट के पुत्र थे। वल्लभाचार्य ने शुद्धाद्वैत मत का प्रतिपादन किया। रामानंद। रामानंद उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक थे। रामानंद का जन्म बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में प्रयाग अर्थात इलाहाबाद में हुआ था। इन्होंने प्रयाग तथा वाराणसी में शिक्षा प्राप्त किया। रामानंद ने सर्वप्रथम अपना उपदेश हिंदी में दिया। रामानंद ने भक्ति को मोक्ष का एकमात्र साधन स्वीकार किया। इन्होंने सीता राम की उपासना का आदर्श समाज के सामने रखा। रामानंद के प्रमुख बारह शिष्यों में पद्मावती और सुरसरी, जो कि महिलाएँ थीं, कबीर जो कि जाति से जुलाहा थे और चमार जाति की रैदास, नाई जाति की सेना और राजपूत जाति के पीपा थे। भक्ति आंदोलन का पुनर्जन्म पंद्रहवीं सोलहवीं सदी में हुआ। इसका नेतृत्व कबीर, नानक, तुलसीदास, सूरदास और मीराबाई ने संभाला।
कबीर। निर्गुण भक्तिधारा से जुड़े कबीर ऐसे संत थे जिन्होंने संत होने के बाद भी पूर्णतः गृहस्थ जीवन का निर्वाह किया। कबीरदास ने राम, रहीम, हजरत, अल्लाह को एक ही ईश्वर के भिन्न भिन्न रूप माना। कबीरदास वेदों और कुरान में विश्वास नहीं करते थे। बीजक संत कबीर के उपदेशों का संकलन है। कबीरदास और उनके शिष्य धर्मदास के संवादों का संकलन अमर मूल शीर्षक में प्राप्त होता है। कबीरदास सुल्तान सिकंदर लोदी के समकालीन थे। मूलक दास। संत मूलक दास का जन्म सुंदरदास खत्री के घर में 1574 ईस्वी में कड़ा अर्थात वर्तमान कौशाम्बी जिले में हुआ था। गुरु नानक। गुरु नानक का जन्म चौदह ईस्वी को अविभाजित भारत के तलवंडी अर्थात आधुनिक ननकाना साहिब में हुआ था। इनके पिता का नाम मेहता कालू चंद खत्री तथा माता का नाम तृप्ता था। नानक का जीवन काल चौदह से पंद्रह ईस्वी तक रहा और इन्होंने सिख धर्म की स्थापना की। नानक एकेश्वरवाद में विश्वास करते थे और निर्गुण ब्रह्म की उपासना पर बल देते थे। गुरु नानक ने गुरु का लंगर नाम से संयुक्त सामुदायिक रसोई की शुरुआत की। गुरु नानक सूफी संत बाबा फरीद से प्रभावित थे। गुरु नानक हिंदू मुस्लिम एकता के प्रबल हिमायती थे तथा दोनों धर्मों के आडंबरों को त्याग कर सच्चाई पर।